समुंदर से जो टकरा जाए उसे तूफान कहते हैं, समुंदर से जो टकरा जाए उसे तूफान कहते हैं, और आतंकवादियों को जो छक्के छुड़ा दे उसे सेना का जवान कहते हैं। आप सभी को सैल्यूट है मेरी तरफ से। मैं आप लोगों को नमस्कार नहीं कहूंगा, गुड मॉर्निंग नहीं कहूंगा, गुड इवनिंग नहीं कहूंगा, क्योंकि आप राष्ट्र सेवा में समर्पित होंगे तो आप लोगों को सैल्यूट ही किया जाएगा। और मैं आप लोगों का बैच भी सैल्यूट बैच के नाम से ही मैं लॉन्च किया हूं। मैं आपको सारी जानकारी दूंगा इस वीडियो के अंदर, वो लास्ट में बताऊंगा। पहले मैं आपको बता दूं कि देखो, मैं जीडी में आपको पता है 5 सितंबर से वैकेंसी आपका फॉर्म ऑनलाइन भराने स्टार्ट हो जाएगा। जबरदस्त वैकेंसी आने की उम्मीद है। क्लियर नहीं है कितनी सीटें आई हैं, लेकिन पचास हजार के आसपास या उससे ज्यादा के अनुमान है। तो देखो वैकेंसी आएगी, फॉर्म भी भर दोगे और आप तैयारी में भी लगोगे। बिना तैयारी का तो नहीं होगा, लेकिन तैयारी करोगे कैसे? जब तक किसी चीज की पूरी जानकारी नहीं होगी तब तक कैसे प्रिपरेशन करोगे? यानी कि मैं सिलेबस की बात कर रहा हूं, आपको पते नहीं है कि जीडी का सिलेबस क्या है, उसमें किस फैकल्टी को कितना पढ़ा है, कौन इजी सेक्शन में आएगा, कौन हार्ड सेक्शन में आएगा, कितना देर, तो वो तो पता, जब तक सिलेबस नहीं पता होगा तब तक तो आप स्टडी नहीं कर सकते। तो इस पूरे वीडियो के अंदर मैं जीडी का, SSC gd का संपूर्ण सिलेबस जबरदस्त तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, दिल खुश हो जाएगा और पूरा माथा में भी छप जाएगा कि किस चीज को कितना देना है और कैसे तैयारी करना है। तो हम स्टार्ट करते हैं कि जीडी का सिलेबस। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं जीडी के सिलेबस के अंदर में क्या होता है। आपको पता होगा पहला पेपर आपका पीटी होता है, ये आपको होगा एंट्रेंस टेस्ट बोलते हैं। तो पीटी में मैं आपको बता दूं पहले से, इसका दूसरा फिटनेस फिजिकल टेस्ट है, तो उसको बाद की बात, अभी उस पर फोकस ही नहीं करना है, क्योंकि पहला पेपर ही मोस्ट है, मेरिट लिस्ट एंट्रेंस एग्जाम से बनेगी, जिसमें 80 क्वेश्चन आने हैं। आपको पता है इसमें चार सेक्शन है, चार पार्ट है। पार्ट ए में जीके, सॉरी पार्ट ए में रीजनिंग है आपका, 20 क्वेश्चन रीजनिंग के हैं, इसके 40 मार्क्स होंगे। एक क्वेश्चन इसमें 2 मार्क्स का होता है। और दूसरा है जीके जीएस, जनरल नॉलेज और जनरल साइंस, 20 क्वेश्चन इसके भी होंगे, 40 मार्क्स का ये भी होगा, ठीक है। तीसरा है मैथ, बस सबसे काल है यही, यही प्रॉब्लम है। अगर आपको सिलेक्शन को, अगर आपको मेरिट लिस्ट में जाने से रोकेगा तो रोकेगा मैथ, लेकिन टेंशन मत लीजिए, मैथ की मैं जिम्मेदारी लेता हूं, आग लगा देंगे, एक एक को 20 का 20 ठोक के आओगे। दूसरा इंग्लिश या हिंदी, ठीक है, इंग्लिश जबरदस्त है, दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, इंग्लिश इसकी बेहतरीन होती है। एसएससी अपने मैथ और इंग्लिश के लिए ही जाना जाता है, इसमें अगर आप हिंदी है तो हिंदी या इंग्लिश दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। 20 क्वेश्चन इसके भी होंगे, 40 मार्क्स के भी, यानी कि पहला जो पेपर होगा वो आपके 80 क्वेश्चन होंगे और इसमें 160 मार्क्स का होगा। 80 क्वेश्चन 160 मार्क्स का, एक घंटे का आपको इसमें टाइम दिया रहेगा, ड्यूरेशन एक घंटे का आपको टाइम दिया रहेगा, 60 मिनट्स का। निगेटिव मार्किंग है जो मैं बता दूं यहां पे, ये बाय मिस्टेक टाइप्ड हो गया है, 0.5 निगेटिव मार्किंग है इसमें, 0.5 सीधे हाफ कट जाएगा इसमें, नेगेटिव मार्किंग हैवी है। अगर आपने क्वेश्चन को गलत किया तो दो मार्क्स में सबसे पहले वो क्वेश्चन तो जाएगा ही जाएगा, ध्यान सुनिएगा, बाकी जो क्वेश्चन है उसमें से एक मार्क्स काट लेगा। तो पहले तो तुक्का लगाने का सोचना भी नहीं है, पढ़ना है ईमानदारी से, मेहनत से, जी तोड़ करनी है, तब नौकरी लेनी है इसके अंतर्गत, और तभी नौकरी मिलेगी। आप नहीं पढ़ेंगे सिर्फ फॉर्म भरने से, मैं बार बार ये बात बोल रहा हूं, फॉर्म भर लाखों बच्चे फॉर्म भरेंगे, ठीक है ना, होंगी इतनी की नौकरी, हजारों की, पचास हजार आने की उम्मीद है, तो पचास हजार आने की वजह से कम से कम पच्चीस से तीस लाख बच्चे फॉर्म भरेंगे, होगा तो पचासी हजार को। तो किस पचास हजार को होगा? जो टॉप क्लास का स्टूडेंट होगा, क्रीम लेयर का जो स्टूडेंट होगा उसी को होगा। तो कैसे बनेंगे? मेहनत से, जी तोड़ मेहनत करनी पड़ेगी। शपथ ले लो, आप सेना में जाओगे वैसे भी शपथ दिलाया जाएगा, तो पहले आप सिलेक्शन के लिए शपथ लो, पहले नौकरी लेनी है, फाड़ के रख देना है जीडी को इस बार हर हाल में, ठीक है। तो ये सब के लिए है, बॉयज गर्ल्स सब भर सकते हैं, पता है, और सबका पैटर्न सेम है। ये पहला पेपर, इसी से मेरिट लिस्ट भी बननी है। खैर वो तो बात की बात है, पहले आपको सिलेबस समझा दूं। ये इसकी ऑफिशियल Website है, W W dot H double T P S भी डाल सकते हैं, S S C dot G O D dot in आप कहते हैं, ठीक है। ये पेपर ऑनलाइन होगा, ये आपको पता ही होगा, ठीक है। अस्सी क्वेश्चन है, एक सौ साठ, साठ मिनट का टाइम, zero point five negative marking है इसके अंदर। अब देखो आप, मैं समझाता हूं यहाँ पे, इसमें चार चीजें होती है। पहले मैं बता दूं, जीके जीएस का मतलब समझते हैं, जनरल नॉलेज, जनरल नॉलेज मतलब हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सारा आपको पढ़ना पड़ेगा, और साइंस बेसिक नॉलेज होना चाहिए, physics, chemistry, bio, current affair, थोड़ा बहुत कंप्यूटर का भी इसमें आपको नॉलेज होना चाहिए। इसका मैं सबका अलग अलग वीडियो बनाऊंगा, आप टेंशन मत लीजिए, अभी मैं शुरुआत किया हूं, क्योंकि पहले पांच सितंबर तो आने दीजिए, फॉर्म भरना तो स्टार्ट होने दीजिए। तो मैं आपको पहले भी सिलेबस बता रहा हूं, मैं सारा हर रोज हर रोज मैं आपको जीडी को हिट करके वीडियो भेजूंगा, हर रोज पढ़ाऊंगा भी, स्ट्रेटजी वीडियो बनाऊंगा कि कैसे स्ट्रेटजी बनानी है, कैसे नौकरी लेनी है। तो ये तो समझ गए। देखो इसमें मैं आपको बता दूं, ध्यान सुनिएगा, रीजनिंग और जीके जीएस इजी सेक्शन में आता है, ध्यान सुनना। रीजनिंग इसका बिल्कुल भी बुड़बक वाला क्वेश्चन होता है, अस्सी परसेंट क्वेश्चन, दस से बीस परसेंट क्वेश्चन इसके अच्छे होते हैं जो आपको पढ़ना है बढ़िया से, ये इजी सेक्शन में आता है। जीके जीएस ये इजी सेक्शन में आता है। मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि नहीं पढ़ना है, ये मत सोचना कि पढ़ना ही नहीं है, पढ़ना सबको है, लेकिन अगर कंपैरिजन करोगे जीके जीएस और रीजनिंग का मैथ से कंपैरिजन करोगे तो ये इजी होता है, मैथ हार्ड होता है। आपको जीडी में अगर सिलेक्शन रोक लेने में रोकेगा कोई तो वो पेपर है मैथ, और दूसरा अगर इंग्लिश है, अगर इंग्लिश लेते हैं तो इंग्लिश, हिंदी भी इसकी इजी सेक्शन में आती है, ठीक है। अस्सी परसेंट पढ़ना सबको है, मेरा बात समझने की कोशिश करना, पढ़ना सबको है, किसी पेपर को हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि इसकी मेरिट लिस्ट हाई जाती है, अस्सी परसेंट प्लस मेरिट लिस्ट जाती है इसकी भी, एमटीएस की तरह जाती है इसकी मेरिट लिस्ट जी। लेकिन मैं कह रहा हूं सबसे ज्यादा फोकस करना आपको मैथ पे और इंग्लिश पे, ये काल है, मैथ इसके बहुत अच्छे होते हैं, आपका मैथ बहुत जबरदस्त है, इसके बहुत हाई लेवल क्वेश्चन, 10-20% क्वेश्चन इसके इजी सेक्शन में आते हैं, तीन टाइप के क्वेश्चन होते हैं, मीडियम में भी पूछते हैं, लेकिन इसके कुछ क्वेश्चंस 40% प्लस क्वेश्चंस इसके हाई लेवल क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो आप 20 में से अगर 10 क्वेश्चन बना लेंगे, 5 क्वेश्चन बना लेंगे, 12 क्वेश्चन बना लेंगे, 13 क्वेश्चन बना लेंगे, तब भी नौकरी नहीं लेगी। 20 में 20 का ठोक के आना पड़ेगा, 100%। एक आध क्वेश्चन हो गलत हो जाएगा, वो एग्जामिनेशन हॉल का प्रेशर रहेगा माइंड में, आना चाहिए आपको 100%, हर सेक्शन आना चाहिए। और मैथ 100% करना, क्योंकि ये पार्ट सब है, तो दिक्कत सबसे ज्यादा आपको करेगा मैथ और इंग्लिश। ये बात समझ गए। पढ़ना सबको है, सिस्टम से पढ़ना है, और कैसे पढ़ेंगे सब वो बाद में बताऊंगा। ये बात आप समझ गए। पहले ये आपका पीटी का है, उसके बाद आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, तो उसमें बहुत समय है। पहले पीटी निकालिए, पीटी निकालने के बाद भी बहुत सारी टाइम होता है आपके पास, उसके लिए कर सकते हैं। उसमें नॉर्मल चीज़ें हैं, वो चीज़ें नहीं है, उसमें गैप मिलता है। जब पीटी निकल जाता है तो एक अलग जोश होता है, तो आदमी आठ आठ घंटा दस घंटा फिजिकल पे ही फोकस कर रहा है, सुबह शाम दौड़ धूप कर रहा है। पहले ये है, यही नहीं निकलता है। अब मेरिट लिस्ट भी इसी से बननी है, वो तो सिर्फ क्वालिफाइंग है जो आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। ये बात आपको आई समझ में, मैंने पूरा बता दिया है, ठीक है। अब देखिए, अब मैं आप लोगों के लिए एक बात बताता हूं, मैं अपने YouTube channel me STAR-Ritesh Jha पे मैथ का प्रीवियस ईयर का 2017 से 23 तक का मैं क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाना शुरू कर दिया हूं फ्री ऑफ कॉस्ट। अब मैथ और इंग्लिश का मैं एक जबरदस्त बैच लॉन्च करने वाला हूं, जबरदस्त, कहता रहा हूं पूरा आर पार वाला। पहले मैं आपको बता दूं, ये मैथ मैंने आपको बोला था ना कि मैंने अपने बैच का नाम ही रखा है सैल्यूट बैच, बैच का नाम ही रखा है सैल्यूट बैच, ठीक है। ये जो बैच मैं स्टार्ट कर रहा हूं इसमें संपूर्ण मैथ होगा, पूरा आर पार, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, जीरो से उठाएंगे और पूरा टॉप तक ले चलूंगा। संपूर्ण मैथ का ये है पूरा। आपके मैथ का लेवल कितना भी खराब क्यों नहीं हो, समझाने की गारंटी मेरी है। कहता रहा पूरा माथा में न छाप दिया तो कहना, ठीक है। और इस पूरे कोर्स की फीस जो है मात्र और मात्र दो सौ निन्यानवे रुपया, टू नाइनटी नाइन रुपीज, मात्र और मात्र पूरे कोर्स की फीस टू नाइनटी नाइन रुपीज। इसमें आपको हम पूरा क्लास नोट पीडीएफ पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, प्रैक्टिस सेट पीडीएफ, इतने इतने क्वेश्चन हर चैप्टर वाइज सिस्टम वाइज आपको मिलेगा, डाउट सेशन, रिकॉर्डिंग वीडियो, पूरा सब कुछ आपको फ्री ऑफ, थक जाओगे आप करते करते, ठीक है। इतना कुछ आपको मिलेगा, समझ गए। और इसकी वैलिडिटी जो होगी वो एक साल तक की वैलिडिटी होगी, एक साल तक ये आपका रहेगा, आप जब भी चाहें इसको देख सकते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया। सेम ऐसे ही मैं इंग्लिश का भी बैच लॉन्च कर रहा हूं, सेम इंग्लिश का भी, देखिए ये भी सैल्यूट बैच है, सैल्यूट, ठीक है। मैं अपने देश में दो चीजों की बहुत सम्मान करता हूं, एक किसान का और दूसरा आप जान गए होंगे सेना का, जवान का, ठीक है। तो क्योंकि एक हमारा दाना पानी चलाता है, दूसरा हमारे देश के नक्शा को रक्षक है वो, वही सीमा को सही सलामत रखा अभी तक, नहीं तो देश का नक्शा कब का बदल गया रहता, हमारे पड़ोसी अच्छी नहीं है। तो इंग्लिश, दूसरा मैं इंग्लिश का सैल्यूट बैच, इसका भी मैं सैल्यूट बैच ही लाया हूं। कंप्लीट इंग्लिश करवाऊंगा, कंप्लीट। आपकी इंग्लिश का लेवल ए बी सी डी भी नहीं आता होगा तब भी वो छोड़ दीजिए, वो मेरा काम है, ठीक है। आपका काम है सिर्फ पढ़ना, जो मैं पढ़ाऊंगा उसको पूरी ईमानदारी पूर्वक पढ़ना, पाँच पाँच घंटा, छह छह घंटा, दस घंटा घर पे मेहनत करना, ठीक है। कंप्लीट इंग्लिश करवाऊंगा, पूरा ग्रामर, पूरा वोकेबुलरी का जीरो से उठाऊंगा, टॉप तक ले चलूंगा। और इसकी भी फीस मैंने मात्र और मात्र दो सौ निन्यानवे रुपया रखा है, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपया रखा है। और ये भी एक साल की वैलिडिटी होगी, इसमें भी मैं आपको सारा चीज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा दूंगा। अगर मैथ और इंग्लिश दोनों कॉम्बो लेंगे दोनों, तो उसकी फीस होगी मात्र और मात्र चार सौ निन्यानवे होगा फीस, फोर नाइनटी नाइन दोनों आपको मिल जाएगा, ये कॉम्बो होगा ये, ठीक है। आप ये बैच खरीदेंगे कहाँ से, तो बता, हाँ आप सोचेंगे सर इसका डेट कब से बैच स्टार्ट कर रहे हैं। आप लोग बहुत दिनों से मुझे कह भी रहे थे सर कि मैं बोला था ना कि वैकेंसी आने दीजिए, वैकेंसी आने दीजिए, तब बैच लॉन्च करेंगे। आप लोग धड़फड़ा रहे थे, मैं बोला था, मैं बोला था कि नहीं सितंबर या अक्टूबर में आएगा, आया कि नहीं आया? मैं बोला था जबरदस्त वैकेंसी आएगी। आप लोग रुकिए, घबराइए मत, ठीक है। अब मैं इसका पहले फॉर्म, मैं अभी डेट नहीं बता रहा हूं कि पांच सितंबर से फॉर्म भरा है, पहले कंफर्म तो हो जाए ना, मैं पाँच सितंबर से भरा रहा है, दो चार पाँच दिन देख लेंगे, तुरंत जैसे पता चलेगा हाँ फॉर्म भरा रहा है, सब कुछ ठीक है, वैकेंसी ठीक है, तो तुरंत हम बैच लॉन्च करेंगे। डेट और टाइम आपको बता देंगे इसके लिए, इसको आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अभी आप करेंगे क्या, तो आप अपने गूगल प्ले स्टोर में चले जाइए, वहां पर मेरे ऐप का नाम, ऐप इंस्टॉल कीजिए। मेरे ऐप का नाम है ME STAR-Ritesh Jha, जो मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है, me M E me star S T E R Ritesh R I T E S S J H Ritesh Jha आप डालेंगे, आप ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, वहाँ इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, इंस्टॉल कर लीजिए। वहाँ इंस्टॉल करने के बाद जैसे आप खोलेंगे आपको कहेगा ओपन, ओपन करेंगे तो वहाँ कहेगा रजिस्टर और लॉगिन, तो रजिस्टर पर डालिएगा, रजिस्टर पर नाम, नंबर, ईमेल आईडी पूरा आप डाल लीजिए, रजिस्टर डाल लीजिए, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसमें नाम नंबर। अब आप चले जाएगा वहाँ, जैसे रजिस्टर करेंगे फिर वहाँ पर आपको होम पेज खुल जाएगा और वहाँ पर ऑल कोर्स दिखेगा। ऑल कोर्स में देखेंगे सारा कोर्स दिखेगा, रेलवे का, एमटीएस का, स्टेनो का, सबका बैच मेरे पास चल रहा है। आप अंदर थोड़ा खिसकाइएगा, देखिएगा नीचे में आपको दिखा जाएगा, ये सैल्यूट बैच आपको दिखा जाएगा, आप वहां से इसको परचेज कर लेंगे। दूसरा, आप इसका एक ऑप्शन मैं आपको और बताता हूं, कोई दिक्कत हो, अगर मान लीजिए आपके पास कोई दिक्कत हो तो मैं यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर आपको लिख देता हूं। ये हमारे चैनल का व्हाट्सअप नंबर है सात सौ छः पाँच सौ चालीस, सारी सुविधा है, एट सेवन एट सेवन, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। इस नंबर पर आप हाई करके भेज दीजिए नाम नंबर, आपको हम व्हाट्सअप ग्रुप भी बनाए हैं, सैकड़ों की संख्या में स्टूडेंट्स मुझसे ऐड है, इसमें भी प्रैक्टिस सेट सब आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ की इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। कोई डाउट होगा वो भी आपको मेरा जो टीम है, मेरे जो स्टाफ है, वो आपको इस पर सारी समस्या का समाधान कर देगा। या ये ग्रुप है, इसमें आप जुड़ भी जाएंगे, आपको बेनिफिट रहेगा। किसी से जुड़ते हैं तो पूरा दिल से जुड़ने की कोशिश कीजिए, ठीक है, ये भी है। दूसरा, आप गूगल से मेरी website me star W W dot me star Ritesh Jha website भी मैंने बना दी है आप लोग सुविधा के लिए, वहां से भी आप कोर्स परचेज कर सकते हैं। ME STAR-Ritesh Jha डालेंगे वहां से भी आएगा, वहां आपको फायदा। अगर मान लीजिए आप लैपटॉप पे पढ़ते हैं या पीसी पे पढ़ते हैं तो बड़ा स्क्रीन होता है, तो बड़ा स्क्रीन पर आपको बहुत अच्छा दिखेगा। तो वेबसाइट भी अगर आप मान लीजिए मोबाइल पे पढ़ते हैं तो, तो आप ऐप से, आप वेबसाइट से मान लीजिए आप पीसी पर पढ़ना चाहते हैं या लैपटॉप है आपके पास पढ़ना चाहते हैं तो बहुत समान बात है, तो आप वेबसाइट के थ्रू जाइए, वहां आपको बिग स्क्रीन पर दिखेगा और बहुत अच्छी क्वालिटी दिखेगी और पढ़ने में भी मजा आएगा। आप वहां से भी ये कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी आप वेट करें, मैं आपको बताऊंगा कि बैच हम कब से लॉन्च करें। बाकी मैं प्रीवियस ईयर का मैथ का क्वेश्चन जीडी का मैं सॉल्व करवाना स्टार्ट कर दिया हूं, वो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, अलग से बनाया है मैंने, शुरू कर दिया है मैंने, ठीक है। उसका मैं लाइव भी सेशन लेता हूँ। ज़्यादातर बच्चे बोल रहे हैं सर लाइव ही लीजिए, तो लाइव में क्या होता है ना कि आपको भी टाइम मिलता है सॉल्व करने का, तो मैं लाइव लेता हूँ। आप लाइव से हम देखें कि कब कब जीडी की क्लास लगती है प्रीवियस ईयर की। सेम इंग्लिश का भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं सॉल्व करवाऊंगा और बाकी पूरा आर पार मैं आपको बैच कंप्लीट बता दिया हूं, मैं अपने ऐप पे पढ़ाऊंगा वहां पे, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक अपने अपनों का आप धन्यवाद रखें, ख्याल रखें। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान।